In this video we going to discuss about single phase half bridge inverter. और इससे पहले जो वीडियो में मैंने हमने डिस्कस किया था वो Resitive load के लिए किया था। आज जो ये वीडियो है ये है basically resistively plus inductive loads के लिए। मैंने पहले भी हाईलाइट किया था कि बहुत सारे लोड्स जो हैं वो इसी कैटेगरी में लाया करते होते हैं। तो हम आज इसको देखेंगे कि किस तरीके से इसमें इसमें हम इसमें इसकी operation देखेंगे। इसकी operation को अंडरस्टैंड करने के लिए डिफरेंट मोड्स ऑफ operation जिसके अंदर ये ऑपरेट करता है वो हम सर्किट्स बनाएंगे। उसके साथ साथ हम इसकी वेव फॉर्म देखेंगे और कुछ देखेंगे जो ट्रिगरिंग पल्सेस जो हमें चाहिए होंगी वो क्या होंगी। इसमें अभी हम देखें तो इसके अंदर सिर्फ हमारे पास दो ट्रांजिस्टर्स हम यूज़ कर रहे हैं, टी वन और टी टू। प्रीवियसली जब Resitive load के लिए हमने यूज़ किया तो मैंने डी वन और डी टू जो फीडबैक डायोड्स कहते हैं या एंटी पैरेलल डायोड्स भी कहते हैं, डिफरेंट लिटरेचर में आपको बहुत सारे नाम मिल जाते हैं। तो हमने कहा था कि Resitive load के लिए इनकी कोई तक कतई कोई ज़रूरत नहीं है, they will never get involve in the operation of the circuit. लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें चूँकि हमने यहाँ पे inductive load एम्प्लॉय किया है तो अब इनकी इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट है। और वो क्या है, किस तरीके से ये डायोड्स जो हैं वो इस operation के अंदर इफ़ेक्ट करेंगे। एक बात तो आपको समझनी पड़ेगी कि वोल्टेज सोर्स inverter के हवाले से कि जो हम ये स्क्वायर वेव inverter हम डिस्कस कर रहे हैं, ये बेसिकली वोल्टेज सोर्स इन्वर्टर्स की एक टाइप है। और इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो वोल्टेज की वेव फॉर्म होती है that doesn't gets affected. अगर आप लोड चेंज भी कर देंगे तो भी इसके ऊपर कोई असर नहीं होता या कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब जो हम बेसिकली लोड हमने चेंज किया है इससे इसकी करंट वेव फॉर्म के ऊपर जो है वो डिफरेंस पड़ता है और ऑब्वियसली कुछ मोड्स भी जो हैं सर्किट के वो ऐड हो जाते हैं inductive load को टैकल करने के लिहाज से। तो चलिए हम इसको अब देखते हैं। हमारे पास जैसे मैंने पहले अपने डिस्कशन में बात की थी कि अगर हम इस सर्किट को एनालाइज करना चाह रहे हैं, इसकी operation को समझना चाह रहे हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि इसके अंदर दो स्विचेस इन्वॉल्व हैं। पहली बात तो ये कि ये मोर और लेस बहुत ज़्यादा हद तक क्लास सी चॉपर से मिलता जुलता है। तो एक चीज़ तो आपको हमेशा याद रखिएगा, जो वहाँ पर रिस्ट्रिक्शन थी वो यहाँ पर भी है कि दोनों स्विचेस एक साथ टर्न ऑन नहीं कर सकते, because अगर हम ये दोनों स्विचेस को एक साथ टर्न ऑन कर दें तो हमारा जो सप्लाई है इसको डायरेक्टली एक पाथ मिल जाएगा, शॉर्ट सर्किट पाथ मिल जाएगा and the current will flow through it and that's a fault situation and we never work this way. तो हमारे पास जब भी हम टी वन और टी टू की जो हम स्विचिंग स्कीम बनाएंगे या सीक्वेंस बनाएंगे वो इस तरीके से डिज़ाइन करेंगे कि एक वक्त में एक ही ट्रांजिस्टर जो है वो ऑन होगा। सेकेंडली, ये जो वोल्टेज स्क्वायर inverter की ये टाइप है ये सिर्फ बायपोलर है, इधर या तो वोल्टेज पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी, जैसे ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज का होता है। सेकंड, और जो कुछ कंडीशंस मैंने पहले बताई थी वो यही है कि जी जो टाइम होगा जिसके लिए वोल्टेज पॉजिटिव होगी और जिसके लिए वोल्टेज नेगेटिव होगी, they must be equal.
ठीक है। और जो आपके पास जो इधर आपके पास वोल्टेज है जो आप सप्लाई कर रहे हैं, जो हमने स्पेशल स्ट्रक्चर लगाया हुआ है, इसका मकसद ये था to keep the voltage constant, ठीक है। और जो इस वक्त जो ट्रांजिस्टर की रेटिंग है वो आपको नज़र आ रही होगी कि तकरीबन वी एस बाई टू ही ट्रांजिस्टर की रेटिंग होगी, इस ट्रांजिस्टर की भी और इस ट्रांजिस्टर की भी। रेटिंग से मुराद ये है कि कितनी वोल्टेज जो है ट्रांजिस्टर ब्लॉक कर सकता है, विद स्टैंड कर सकता है। तो ये दोनों केसेस के अंदर जो है वोल्टेज जो है वो वी एस बाई टू जो है वो होगी। आगे हम देखते हैं इसको, इसकी ऑपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। सिंपल जो इसकी ऑपरेशन है कि भाई आपके पास क्या होगा जब टी वन ऑन होगा, ठीक है। जब आपके पास, अब इससे हम स्टार्ट करते हैं, टी वन ऑन होगा तो उस वक्त आपके पास क्या होगा। तो जब हम टी वन को ऑन करेंगे, अगर हम इस सर्किट में देखें वो टी टू ऑफ, तो ये वाला जो पोर्शन जो नीचे है ये बिल्कुल कट जाएगा। टी वन के ऑन होने से सिर्फ ये पोर्शन जो है ये इफेक्टिवली इसके अंदर आएगा। तो अगर मैं इसको ड्रॉ कर लूँ तो आप देखिएगा, और इस कोशिश किया करें सर्किट हमेशा बनाएं, it really helps in developing and understanding, ठीक है। और मोस्ट ऑफ the times जो लोगों को डिफ़िकल्टीज हो रही होती हैं उसकी वन ऑफ the reasons ये होती हैं कि they never make circuits. If you make circuit, जो भी आप कर रहे हैं इसको सब्जेक्ट को समझने की कोशिश कर रहे हैं, अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं, तो प्लीज़ टेक ए पेपर और उसके ऊपर जो है वो सर्किट को बनाएं अपने हाथ से। That gives you lot of confidence कि असल में हो क्या रहा है या कौन सी डिवाइसेज ऑन हो रही हैं। तो अब यहाँ पे देखते हैं, आपके पास आर है, यहाँ पे एल है, माइनस प्लस, तो ये V naught, this is plus minus V S by two. और अगर हम इसमें करंट की डायरेक्शन देखें तो वो ऑब्वियसली हमें पता है कि करंट डायरेक्शन जो है लेट सपोज ये होगी। अच्छा, इधर से हमने अगर सर्किट की कुछ कंडीशंस हम समझने की कोशिश करें तो वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। पहली बात तो ये कि जो मेरे पास ये V V S by two जो इनपुट लगी हुई है, इसका पॉजिटिव जो है वो इस पॉजिटिव के साथ कनेक्टेड है और जो इसका नेगेटिव है वो इस नेगेटिव के साथ कनेक्टेड है। So I could very easily write that कि जो मेरे पास we not है वो plus V S by two है। सो जैसे that's it. अच्छा, यहाँ पे चूँकि आपके पास इंडक्टर है और इसके साथ एक रेजिस्टेंस भी है तो ये फर्स्ट ऑर्डर सर्किट बन जाता है। सो अगर फर्स्ट ऑर्डर सर्किट है, आप, आप इनिशियली ये सपोज कर लें कि इनिशियली जो आपके पास इंडक्टर की इनिशियल कंडीशन है उसके अंदर करंट ज़ीरो है, या हम अमूमन किसी भी इंडक्टर के बारे में बात करते हैं तो कहते हैं कि उसके अंदर फ्लक्स ज़ीरो है, there is no flux inside, ठीक है, ये जो इनिशियल कंडीशन लेते हैं। तो अगर हम वो स्टार्ट करें तो उसके मुताबिक ये है कि हमारे पास जो है करंट इंक्रीज़ करेगा, एक्सपोनेंशियल इंक्रीज़ होगा करंट का। तो मैं अगर आई नॉट के हवाले से लिख रहा हूँ तो वो इंक्रीजिंग लिखूँगा उसको, और ये जो होगा ये पॉजिटिव इंक्रीज़ होगी, तो इन पॉजिटिव डायरेक्शन इंक्रीज़ कर रहा होगा। हम जब इसकी वेव फॉर्म की शेप बनाएंगे तो वहाँ पे मैं इस चीज़ को हाईलाइट भी कर दूंगा। पावर ट्रांसफ़र, यानी अगर मैं लोड के हवाले से देखूँ ये जो चीज़ है ये मेरी लोड है, जो मैंने Resitive प्लस इंडक्टिव लगाया हुआ है, ये मेरे पास जो है दैट्स the load. तो अभी पावर ट्रांसफ़र को अगर देखूँ तो चूँकि पॉजिटिव करंट है और पॉजिटिव वोल्टेज है तो मेरा जो पावर ट्रांसफ़र होगा वो भी पॉजिटिव होगा, और that means that कि मैं सोर्स से लोड की तरफ पावर ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। ये ऑल्टरनेटिंग सर्किट है, देखिए inverter जो होता है ना ये एक ऑल्टरनेटिंग सर्किट बनता है, ठीक है। तो इसमें ऑब्वियसली पावर जो है वो जो है ट्रांसफ़र होती है from load to source and source to load. तो ये दोनों जो है ये सेक्शन हो रहे हैं। अब इसमें अभी जो है ये सोर्स से लोड की तरफ जा रही है, ये हम इसको देख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद हम इसको लेट सपोज हमने टी वन को ऑन जो किया था, टी वन को हमने ऑफ कर दिया, हमने टी टू को ऑन कर दिया। So we basically turn on the T two on, और यहाँ पे आपके पास टी टू ऑफ था, ये याद रखिएगा। तो अब यहाँ पे क्या है, टी वन ऑफ है। अच्छा, अब अगर हमने टी टू को और टी वन को ऑफ कर दिया और टी टू को ऑन कर दिया, इंटरेस्टिंगली आप, आप ये समझेंगे कि जी करंट को ऑब्वियसली इस डायरेक्शन में जाना चाहिए, यानी यहाँ से जो मुझे नज़र आता है कि current should take this direction, ठीक है। But if you take look at the inductor, तो अगर हम इंडक्टर को देखें तो करंट जो है वो जो पिछली प्रीवियस मोड की वजह से इसमें इस तरफ सेटअप हुआ हुआ, इस डायरेक्शन में सेटअप हुआ हुआ है करंट, ठीक है। तो inductor can not allow any instantaneous change in current. ये सबसे इंडक्टर का बेसिक बिहेवियर है, and that I have repeated many times in this course earlier भी। तो करंट जो है वो इस डायरेक्शन में नहीं चल सकता, ठीक है ना। इस मोड के अंदर करंट जो है वो इस डायरेक्शन में नहीं चल सकता। अब करंट कैसे चलेगा, इस डायरेक्शन में चलेगा, और इस डायरेक्शन में जब चलेगा तो जो हमारे पास लो नोड बन के आएगा, ये अगर लेट सपोज इसको मैं कहता हूँ ये मोड वन है और ये मेरा मोड टू हो जाएगा। अब अगर ये आएगा तो आप देखिएगा बड़े गौर से, ये हो गया, इसके बाद यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे आपके पास ये और ये लें, तो ये डी टू आ गया, आर एल माइनस प्लस ये हमारे पास we not आ गई, plus minus V S by two और ये। तो जब ये करंट इस डायरेक्शन में चलेगा तो ये इस ये डायोड जो है आपका टर्न ऑन हो जाएगा। So current will be going into this direction, current की डायरेक्शन ये हो गई आपके पास, और आपका जो डायोड डी टू है ये टर्न ऑन कर जाएगा। जब ये डायोड टर्न ऑन करेगा, इंटरेस्टिंगली वो आप देखिएगा ये प्लस है, जो अभी इनपुट सोर्स है इसका प्लस माइनस के साथ कनेक्टेड है, और this minus is connected with this thing. तो अगर मैं इसकी आउटपुट वोल्टेज लूँ तो वो होगी minus V S by two, ठीक लिया, ठीक है। अब I naught current, I naught current जो है, अब जहाँ पर हम देखें तो करंट जो है ना वो लोड से सोर्स की तरफ जा रहा है, सोर्स से लोड की तरफ नहीं जा रहा, तो it would be decreasing, current decrease करेगा, ठीक है। और ये जो इसकी डायरेक्शन है, हाँ जी, करंट की डायरेक्शन देखें तो ये प्लस से नेगेटिव की तरफ ही फ्लो कर रहा है, तो करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव ही होगी। ये सारे कन्वेंशंस हैं and I have discussed them earlier in the course के कन्वेंशंस क्या हैं करंट्स के और वोल्टेजेस के। तो ये हमारे पास जो है मोड टू हो जाएगा। पावर को अगर मैं देखूं तो पावर क्या होगी, ठीक है। पावर जो है मेरे पास ऑब्वियसली इसमें नेगेटिव होगी, ठीक है, पावर जो है वो मेरे पास नेगेटिव है और ये सिग्निफाई करती है कि लोड से सोर्स की तरफ पावर जा रही होगी। ये हो गया आपके पास। थर्ड इसका हम बनाते हैं, थर्ड मोड देखते हैं कि वो क्या होगा, ठीक है। अगर थर्ड मोड देखूं तो वो टी टू ऑन अभी भी होगा हमारे पास और टी वन जो है वो हमारे पास ऑफ ही होगा। ये जी, ये थर्ड मोड हो गया। इसमें क्या होगा कि जब ये जो करंट हमारा इस तरफ चल रहा था ये ख़त्म हो जाएगा, तो जैसे ही the moment it ends, ये करंट जो है हमारे पास ख़त्म होगा, तो हमारे पास जो है ये करंट अब जो है सेटअप होगा किस तरीके से, इस सोर्स की वजह से करंट सेटअप होगा इस डायरेक्शन में, that's it. ये लूप बनेगा, इसके अंदर जो है ये चलेगा। तो अगर मैं इस लूप के हवाले से सर्किट बनाऊं तो आप देखेंगे कि ये resistor, this is inductor and this is the transistor T two, और ये लें जी, ये आ गया plus minus V S by two R L, so plus, sorry यहाँ पे मैं वही ये पोलैरिटीज़ को ध्यान में रखिएगा कि ये हमने यहाँ पे फिक्स की हुई है, ये कन्वेंशनल में। अब देखें तो अब जो करंट चलेगा वो इस डायरेक्शन में चलेगा, ठीक हो गया। यहाँ पे लिख लें करंट। और अब मैं यहाँ दोबारा आपने देखते हैं, ये वी एस बाई टू की जो कनेक्टेड है वो माइनस के साथ है और ये माइनस जो कनेक्टेड है ट्रांजिस्टर के थ्रू इस प्लस के साथ है। So I would write P S V S is equal to minus V S by two, again V S by two होगी। आई नॉट, आई नॉट को अगर मैं देखूँ तो वो अब क्या होगा, करंट जो है वो एक्सपोनेंशियली राइज करेगा लेकिन नेगेटिव डायरेक्शन में। सो इंक्रीज कर रहा है लेकिन राइज कर रहा है मगर नेगेटिव डायरेक्शन में करंट राइज करेगा, तो करंट नेगेटिव होगा। और पावर जो है, क्योंकि वोल्टेज भी नेगेटिव है और करंट भी नेगेटिव है, तो पावर जो है वो पॉजिटिव होगी और सोर्स से लोड की तरफ होगी। तो ये हो गया। अभी भी हमारे पास एक रह गया। When we turn, अब ये जब ये हो गया हमारे पास तो अगेन हम टी वन को टर्न ऑन करेंगे, ठीक है, टी वन को अगेन टर्न ऑन करेंगे। तो अगर हम टी वन को टर्न ऑन करें, टी वन ऑन, ठीक है, एक सेकेंड थोड़ा सा इसको मैं मिटा देता हूँ, T one on and T two off. तो अगर मैं इस तरह करूँ, अगर टी वन को ऑन कर लिया, टी टू को ऑफ कर दिया, तो अब ये अगेन वही मेरे साथ मसला क्या होगा कि मसला ये होगा कि अभी जो करंट चल रहा था, थोड़ा सा मैं इसको बना देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको पता लग जाए कि करंट की अभी स्विचिंग हो सकती है कि नहीं हो सकती। ठीक है, मैं थोड़ा सा ये क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ये देखिए यहाँ पे ये लगा दिया, इसको यहाँ पे लगा दिया। सो करंट डायरेक्शन जो थी ना वो इस तरफ सेटअप थी जो लास्ट मोड की वजह से। आपने टी वन ऑन कर दिया तो करंट इस डायरेक्शन में जाएगा नहीं, करंट इस डायरेक्शन में तो जा नहीं सकता। टी वन तो करंट फोर्स करता है इन डाउनवर्ड डायरेक्शन, तो वो करंट वहाँ नहीं जा सकता। अब जो करंट है will take the path from D one and would flow in this direction, और हमारे पास जो है सॉरी ये जो है एक सेकेंड मैं थोड़ा साफ कर देता हूँ। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारे पास D1 के थ्रू करंट फ्लो करेगा, resistor, inductor and that's it, R L minus plus, यहाँ पे मेरे पास V naught होगा and the current direction would be in this direction. So this is D1, this plus minus VS by 2. हुआ ये है कि क्योंकि प्रीवियस मोड जो इस ये वाला मोड था इसमें ये करंट की डायरेक्शन थी वो ये वाली सेटअप हुई हुई थी। So if this current is setup तो T1 on नहीं हो सकता। अभी अगर T1 on आपने कर भी दिया तो डायरेक्शन करंट जो है T1 के थ्रू फ्लो नहीं करेगा, बल्कि वो क्या करेगा, inductor can not let the current change instantaneously, वहाँ से नहीं आने देगा बल्कि वो इससे फ्लो कराएगा। और जब वो इससे फ्लो कराएगा तो यहाँ पे करंट जो है वो क्या करेगा, इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा। और इस डायरेक्शन में जब करंट फ्लो करेगा then again we will see, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो प्लस जो है कनेक्टेड है प्लस के साथ, माइनस कनेक्टेड है माइनस के साथ। So I can write V naught should be equal to plus V S by two. Current की डायरेक्शन अगर मैं देखूँ तो मेरी करंट की डायरेक्शन जो है अभी डिक्रीज़ करेगा करंट, अब एक्सपोनेंशियल इंक्रीज नहीं हो रही होगी बल्कि डिक्रीज हो रही होगी, और करंट की डायरेक्शन जो है वो नेगेटिव है। पावर की अगर मैं देखूँ तो वो नेगेटिव होगी क्योंकि ये प्लस माइनस का कॉम्बिनेशन है और लोड से सोर्स की तरफ पावर जाएगी। देखें ये एक और आ गया। तो ये मैंने चार मोड्स बना दिए हैं इस, इस सर्किट के हवाले से। और now in order to complete this operation of this circuit what we should we do, basically हम क्या करेंगे कि हम लोग वेव फॉर्म क्रिएट करेंगे इस सर्किट की, और वेव फॉर्म क्रिएट करके ये जो मोड्स हमने स्पेसिफाई किए हैं इनको हम लोग जो हैं उसके ऊपर दिखाएंगे कि ये कैसे जो हैं हो रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको मिटा लेता हूँ ताकि मेरे पास जगह यहाँ पे वेव फॉर्म के लिए बन जाए। मोड्स हमारे पास इसमें सारे बने हुए हैं। So let's made it for this thing. तो ऊपर जो है मेरे पास वही इनपुट आ रही है और वो टाइम के साथ आ रही है वी एस बाई टू। इस वक्त जो यहाँ भी मेरे पास जो टाइम के साथ आएगा, let suppose अगर वो टी वन है तो मैं इसको फोर कर लेता हूँ, टी बाई टू मेरे पास टी है, three T by two and this is two T, ठीक है। तो यहाँ पे टी वन के लिए ये टी वन इधर ऑन होगा, सिमिलरली टी वन मेरा इधर ऑन होगा। इधर मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूँ, अगेन वही फोर सेक्शन में डिवाइड कर लेता हूँ टी टू के लिए, तो मेरा टी टू जो है वो इसके लिए ऑन होगा और मेरा टी टू जो है वो इसके लिए ऑन होगा। That's it. अब मैं वोल्टेज बनाता हूँ, ठीक है। ये मैंने ट्रिगरिंग दी है जो ट्रांजिस्टर्स को दी है वो मैंने बना दी है। और अगर उस ट्रिगरिंग के हवाले से देखूँ तो मैंने आपको पहले ही कहा था वोल्टेज की वेव फॉर्म में कोई फ़र्क नहीं आता लोड के बनाने से। तो ये आ गया जी voltage with no issue at all.
लेकिन जो करंट है, करंट को अब हमने देखा होगा, तो पहले हम मोड जो मैंने बनाया था वो यहाँ पे let suppose I start this mode from here, और इसको बनाने का मकसद ये है कि यहाँ से कि ये रिपीट हो रहा होता है थ्री सिक्सटी, यानी कि टाइम टी के बाद ये रिपीट हो रहा होगा, तो पीरियोडिक हो जाएगा। तो पहला मैंने क्या कहा था, इंक्रीजिंग है, दिस इज़ एक्सपोनेंशियल इंक्रीज है, ठीक है। ये फर्स्ट ऑर्डर सर्किट है, आप you can basically read it anywhere की फर्स्ट ऑर्डर सर्किट्स की कैसे वो हो सकती है। मैं मैं आपको डिस्क्रिप्शन में कोई लिंक वगैरह भी डाल दूंगा। ये इस तरीके से इंक्रीज़ करेगा और फिर क्या नेक्स्ट सेक्शन में क्या करेगा, डिक्रीज़ करेगा, तो ये इधर से डिक्रीज़ करेगा। फिर उससे नेक्स्ट में क्या करेगा, मैंने कहा था फिर इंक्रीज़ करेगा बट नेगेटिव साइड पे जाएगा, तो ये इधर से फिर इंक्रीज़ करेगा। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये टाइम पूरा हो चुका है, लेकिन ये इधर से डिक्रीज़ करेगा और इधर जाएगा, और यही जो है यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे भी आ सकता है। अगेन फिर यहाँ से ये दोबारा इंक्रीज़ करेगा, फिर ये दोबारा डिक्रीज़ करेगा और दोबारा इसी तरह इंक्रीज़ करेगा नेगेटिव डायरेक्शन में। तो ये मैंने आई नॉट बना दिया और ये स्क्वायर वेव में मेरे पास वी नॉट आ गया, ये टाइम टी पे ज़ीरो। यहाँ पे वी एस लेट सपोज हमारे पास माइनस वी एस आउटपुट पे आएगी, यहाँ V S by two, sorry V S by two, और ये वी एस बाई टू आएगी। करंट में अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये मेरी लेट सपोज करंट की मेरी आई नॉट मैक्सिमम हो जाएगी, ये मेरे पास आई नॉट मिनिमम हो जाएगी यहाँ पे। तो ये इसमें यहाँ पे इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। तो आ, मैं अगर अब मोड स्पेसिफाई करूँ तो ये मेरा मोड वन था, वो मेरा यहाँ पे होगा इधर, ये मेरा मोड टू था, वो मेरा यहाँ पर होगा इस जगह पे, यहाँ पे। ये मेरा मोड थ्री था, ये होगा यहाँ पे, और ये मेरा मोड फोर था, वो होगा मेरा इस जगह पे mode four. So in order to explain this operation of this circuit, हमने जो है ये वेव फॉर्म भी बना ली, इसमें आउटपुट वोल्टेज और जो करंट है उसको भी स्पेसिफाई कर दिया और हमने दिखा दिया कि किस तरीके से होगा। तो exponential increase and decrease of होगा जो फर्स्ट ऑर्डर सर्किट के तौर पे हम Resitive प्लस inductive load के लिए ले सकते हैं। आप inductive circuit, inductive pure inductive के लिए भी इसको एनालाइज कर सकते हैं, उसमें भी कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी। जहाँ आपने ये हमने ये एक्सपोनेंशियल डिकेज लगाया है, यहाँ पे आप रैम्प्स यूज़ कर सकते हैं, इंक्रीजिंग रैम्प्स और डिक्रीजिंग रैम्प्स, और उसको इंडक्टर के लिए भी आप जो है वो जस्टिफाई कर सकते हैं। तो that's the all the operation for this circuit, and I hope so you will understand. If I can summarize in few sentences, तो ये सर्किट को समझने के लिए आप बेसिकली पहले सर्किट बना लेते हैं, फिर डिफरेंट मोड्स बना लें, स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, मोड्स बना लें, and then you can basically plot the wave form using these modes. आप इनको देखते हुए अपनी जो है वेव फॉर्म भी प्लॉट कर सकते हैं और सर्किट की जो ऑपरेशन है उसको समझ सकते हैं। So I hope so it completes the discussion on this topic. We will continue with the next topics as well. Thank you.